हेलो, स्वागत है दोस्तों आपका आपके चैनल परमा एडुग्यान में। हम सभी लोग B.Ed 1st year के MCQs कर रहे हैं, जो कि आपके आगरा यूनिवर्सिटी और राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी की परीक्षाएँ होंगी, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये सभी MCQs संजय पब्लिकेशंस के हैं। जिन लोगों ने इससे पहले नहीं देखा है, आप सभी को बता देना चाहता हूँ, इसकी मैंने प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है B.Ed 1st year important MCQs के नाम से। वहाँ पे मैंने पेपर 1 और पेपर 2 के MCQs कंप्लीट कर दिए हैं। वो सभी पाँच-पाँच वीडियोज़ में हैं। और BD 103 जो कि आपका पेपर नंबर 3 है, इसके भी मैंने 3 पार्ट्स कंप्लीट कर दिए हैं। यह आपका चौथा पार्ट होगा, मगर मैं क्या कर रहा हूँ, इसी चौथे पार्ट में ही आपके जो बचा हुआ फोर्थ पार्ट है और फिफ्थ पार्ट है, इस वीडियो में ही कंप्लीट कर दूंगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे एक बार ज़रूर कमेंट करके बताएं, क्या जो आगे वाले जो पेपर आपके बचे हुए हैं 104 से लेके 108 तक, उनको मैं 2 वीडियोस में कंप्लीट कर दूं या इसी तरह से आपके पाँच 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 वीडियोस में कंप्लीट करूं, एक एक पार्ट को एक वीडियो में, या आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करें प्लीज़, जिससे कि मैं ऐसा कर पाऊँ, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ आपके एग्ज़ाम से पहले मैं कंप्लीट कर दूँ सारा कुछ। तो अगर आप लोग कहते हैं कि इस तरह से ही छोटे-छोटे पार्ट्स में लेके आता रहूँ तो इस तरह से ही आपको मैं अपलोड करूँगा, या आप बताते हैं दो वीडियोज़ में, दो ही वीडियोज़ में पूरा पूरा पेपर आपका कंप्लीट करा दूँ या उस तरह से रखता हूँ। तो प्लीज़ जैसा भी हो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उस तरह से ही आगे उसको कंटिन्यू करूँगा। दो वीडियोज़ में रहेगा कि 2 से 3 पार्ट एक वीडियो में रहेंगे और 2 पार्ट एक वीडियो में रहेंगे, तो इस तरह से मैं कराने की कोशिश करूँगा। अगर 5 वीडियोज़ में रह-, 5 पार्ट्स में रहता तो इस तरह से एक एक पार्ट कंप्लीट कराने की कोशिश करूँगा। तो जिस तरह से भी आप लोग रखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप सभी लोग कमेंट ज़रूर करें। जो लोग नए हैं उन लोगों से मेरा विनम्र निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो भी वीडियोज़ हैं वो आपको आसानी से मिलती रहेंगी। और इसके अलावा भी इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs हैं, वो भी मैं लेके आऊँगा, बिल्कुल लेके आऊँगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने कॉलेज ग्रुप्स में इसको शेयर ज़रूर करते रहें और आपके दोस्तों को भी शेयर करें। जिन लोगों को इसकी पीडीएफ, ये सेम MCQs की पीडीएफ भी चाहिए, तो यही MCQs जो आप लोग देखते हैं, तो इस, अ, इसका टेलीग्राम चैनल है, उसे भी आप ज्वाइन कर लें। जैसे ही आपका एक पेपर कंप्लीट होता है उसके बाद ही मैं पीडीएफ वहाँ पे डाल देता हूँ। तो जैसे ही आज का ये पेपर कंप्लीट होगा मैं वहाँ पे पीडीएफ भी अपलोड कर दूँगा, तो आपको वहाँ से पीडीएफ भी मिल जाएगी। और मैं आप सभी को ये भी बता देना चाहता हूँ, आपके ये एग्ज़ाम्स ख़त्म होने के बाद ही मैं सीटेट की भी प्रिपरेशन कराऊंगा, क्योंकि आप सभी लोग अब अप्लाई कर सक-, सकते हैं सीटेट के लिए, यूपी टेट के लिए, तो उसकी भी मैं प्रिपरेशन कराऊंगा। तो आप लोग इस चैनल से ज़रूर जुड़े रहें, वहाँ पे मैं आपको साइकोलॉजी और जो भी आपके सिलेबस रहते हैं उसके लिए मैं प्रिपेयर कराऊंगा। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हम लोग अब आज के MCQs कर लेते हैं, क्योंकि हम लोगों ने BD 103 के 3 पार्ट्स कंप्लीट कर लिए। आज हमारा चौथा पार्ट होगा और पांचवा भी पार्ट होगा, क्योंकि हम लोग इसी पार्ट में हम लोग बाकी पूरे क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारे आज के MCQs, जो कि हमारा है पार्ट नंबर फोर्थ। यहाँ पे पार्ट 5 आ गया, सॉरी। तो आप सभी से यही कहूँगा कि आप लोग अपने MCQs।
MCQs करते ज़रूर रहें, क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स पास ही आ गए हैं, तो उनको छोड़िएगा नहीं। जितने ज़्यादा MCQs करेंगे उतना ज़्यादा आप सभी को लाभ होगा। MCQs आपके पास हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप देखें। जिनका अभी तीन से स्टार्ट पेपर है, पेपर वन कंप्लीट हो चुका है, पेपर दो कंप्लीट हो चुका है, उनको बार बार देखिए। आज ही आपका पेपर थर्ड भी कंप्लीट हो जाएगा। और अगर आप लोग मुझे कमेंट करके बताते हैं कि आगे के पेपर्स में दो पार्ट्स में लेके आऊँ एक ही पेपर को, या इस तरह से पार्ट वाइज लेके आऊँ पाँच पार्ट में, तो आप मुझे वो कमेंट करें, मैं उसको उस तरह से ही आगे कंटिन्यू करूँगा। प्लीज़ उसको कमेंट ज़रूर करें, जिससे कि मुझे एक आइडिया मिल जाएगा कि कैसे आप लोग चाहते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का पेपर हमारा पेपर पार्ट फोर, शिक्षण एवं अधिगम, टीचिंग एंड लर्निंग। तो इसका प्रश्न संख्या आपकी है एक। अधिगम उस परिवर्तन को कहते हैं जो बालक के, यहाँ पे खाली जगह दिया गया है, में घटित होता है, तो ऑप्शन संख्या आ व्यवहार में घटित होता है। क्वेश्चन दो, शिक्षण की अवस्थाएं चरण होती हैं, ऑप्शन संख्या ब तीन। क्वेश्चन तीन, शिक्षण की अवस्था है, ऑप्शन संख्या द उपर्युक्त सभी, तो इसमें है पूर्व तत्परता आ, बा है अंतःक्रिया अवस्था और सा है तत्परतावाद। क्वेश्चन चार, शिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण किस अवस्था में होता है, तो ऑप्शन संख्या आ शिक्षण की पूर्व तत्परता में। क्वेश्चन पांच, छात्रों की उपलब्धियों के मूल्यांकन का संबंध है, तो ऑप्शन संख्या सा से है शिक्षण पश्चात क्रिया अवस्था से। अब आपका आ जाता है क्वेश्चन संख्या छह, पृष्ठ पोषण का संबंध शिक्षण की किस अवस्था से है, तो यह है ऑप्शन संख्या सा शिक्षण पश्चात अवस्था से। क्वेश्चन सात, कक्षा के आकार की अनुभूति शिक्षण की किस अवस्था में की जाती है, तो ऑप्शन संख्या है आ अंतःक्रिया अवस्था में। क्वेश्चन आठ, मूल्यांकन शिक्षण की किस अवस्था में की जाती है, तो ऑप्शन संख्या बा पश्चात अवस्था में। क्वेश्चन नौ, व्यवहार आणविक न होकर सर्वांगिक घटना है, किसने कहा है? ऑप्शन संख्या बा टॉलमैन ने कहा है। क्वेश्चन दस, क्रिया प्रसूत सहचार सिद्धांत मुख्य रूप से किसकी भूमिका पर बल देता है, तो ऑप्शन संख्या सा पुनर्बलन पर। क्वेश्चन ग्यारह, पुरस्कार की अधिगम में महत्वपूर्ण भूमिका है या मुख्य विशेषता किसकी है, तो ऑप्शन संख्या आ यह है व्यवहारवादी की। क्वेश्चन सात, एक प्रभावी अध्यापक वह है जो ऑप्शन संख्या सात दूसरे व्यक्तियों को प्रेरणा देता है। ऑप्शन संख्या तेरह, थॉर्नडाइक का कौन सा नियम स्किनर प्रतिमान क्रिया प्रसूत के सन्निकट है, तो ऑप्शन संख्या है बा प्रभाव का नियम। क्वेश्चन चौदह, शिक्षण प्रक्रिया के प्रमुख पक्ष होते हैं, तो ऑप्शन संख्या है स आ और बा दोनों, तो आ है पाठ्य वस्तु और बा है कक्षा संप्रेषण। क्वेश्चन पंद्रह, शिक्षण के चर हैं, तो ऑप्शन संख्या है द उपर्युक्त सभी, सभी में आता है आ छात्र, बा शिक्षक और सा विषय वस्तु। क्वेश्चन सोलह, शिक्षण का संबंध है, तो ऑप्शन संख्या है स आ और बा दोनों से, आ है कला और बा है विज्ञान। क्वेश्चन सत्रह, शासन के अनुरूप शिक्षण का रूप है, तो ऑप्शन संख्या है द उपर्युक्त सभी, एक तांत्रिक, ब प्रजातांत्रिक शिक्षण और सा है हस्तक्षेप रहित शिक्षण। क्वेश्चन अठारह, व्यवस्था की दृष्टि से शिक्षण के रूप हैं, तो ऑप्शन संख्या है सा आ और बा दोनों, आ है औपचारिक शिक्षण और बा है अनौपचारिक शिक्षण।
क्वेश्चन आपका उन्नीस, शिक्षण संबंधी समस्त क्रियाओं को कितने भागों में बांटा गया है? तो ऑप्शन संख्या है बा, तीन भागों में। क्वेश्चन बीस, शिक्षण की क्रियाओं को विभाजित किया जा सकता है तो ऑप्शन संख्या है द, उपरोक्त सभी, तो सभी में आता है अ, प्रस्तुतिकरण में, ब है प्रदर्शन में और स है कार्य करना में। क्वेश्चन इक्कीस, शिक्षण की प्रकृति है, ऑप्शन संख्या द, उपरोक्त सभी, तो सभी में आता है आ। शिक्षण स्वोद्देश्य प्रक्रिया है, शिक्षण एक अंतःक्रिया प्रक्रिया है, शिक्षण विकासात्मक प्रक्रिया है। क्वेश्चन बाईस, शिक्षण एक द्विध्रुवीय प्रक्रिया है, किसने कहा है? तो ऑप्शन संख्या आ, एडम्स ने बोला है। क्वेश्चन तेईस, शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, किसने बोला? यह भी एडम्स ने बोला है। तो याद रखिएगा किसने, द्विध्रुवीय एडम्स ऑप्शन संख्या आ, त्रिध्रुवीय ऑप्शन संख्या ब एडम्स। क्वेश्चन चौबीस, ब्लूम के अनुसार शिक्षण के पक्ष हैं, तो ऑप्शन संख्या ब तीन। क्वेश्चन पच्चीस, शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक चर हैं, तो ऑप्शन संख्या है आ स्वतंत्र। क्वेश्चन छब्बीस, शिक्षण में छात्र चर हैं, ऑप्शन संख्या आ आश्रित चर। क्वेश्चन सत्ताईस, शिक्षण में पाठ्य वस्तु तथा विधियां चर हैं, ऑप्शन संख्या स हस्तक्षेप चर। क्वेश्चन अट्ठाईस, प्रजातांत्रिक शिक्षण व्यवस्था में हित प्रमुख होता है, ऑप्शन संख्या आ छात्र का। क्वेश्चन उनतीस, एक तंत्र की शासन शिक्षण व्यवस्था में हित प्रमुख है, ऑप्शन संख्या ब राज्य। क्वेश्चन तीस, उत्तम शिक्षण की विशेषता है, तो ऑप्शन संख्या है द उपयुक्त सभी, सभी में आता है आ, शिक्षक की योग्यता बा, शिक्षण कुशलता और सा है शिक्षक की उपलब्धियां। क्वेश्चन इकतीस, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, किसने कहा है? तो ऑप्शन संख्या है आ, गेट्स ने बोला है। क्वेश्चन बत्तीस, अधिगम व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह किसने लिखा है? ऑप्शन संख्या आ, स्किनर ने। क्वेश्चन तैंतीस, अधिगम प्रक्रिया है, ऑप्शन संख्या आ, मानसिक। क्वेश्चन चौंतीस, सीखना क्या है? ऑप्शन संख्या द, उपरोक्त सभी, सभी में आता है एक सतत प्रक्रिया है, एक लक्ष्य केंद्रित है और सा है उत्तरोत्तर सुधार भी है। क्वेश्चन पैंतीस, अधिगम है, ऑप्शन संख्या ब, विज्ञान। क्वेश्चन छत्तीस, अधिगम एक प्रक्रिया है, ऑप्शन संख्या ब, जटिल। क्वेश्चन संख्या सैंतीस, अधिगम है, ऑप्शन संख्या सा और ब दोनों अदा और प्रदा। क्वेश्चन अड़तीस, अधिगम का प्रकार है, तो ऑप्शन संख्या सा है सकारात्मक और नकारात्मक दोनों है। क्वेश्चन उनतालीस, जब तक बच्चा सीखता नहीं शिक्षक ने पढ़ाया नहीं, किसने कहा? ऑप्शन संख्या आ, किलपैट्रिक ने। क्वेश्चन चालीस, शिक्षण और अधिगम में वही संबंध है जो बेचने और खरीदने में है, यह बात किसने बोली? ऑप्शन संख्या ब, किलपैट्रिक ने। क्वेश्चन इकतालीस, अधिगम में सहायक बाह्य प्रक्रम है, तो ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आता है आ शिक्षण, बा प्रशिक्षण और सा अनुदेशन। क्वेश्चन बयालीस, शिक्षण और अधिगम से संबंधित कितने तत्व होते हैं? तो ऑप्शन संख्या है स चार। क्वेश्चन तैतालीस, स्तर की दृष्टि से शिक्षण के कितने प्रकार हैं? तो ऑप्शन संख्या है ब तीन। क्वेश्चन चवालीस, किस स्तर के शिक्षण में विचारहीनता पाई जाती है? तो ऑप्शन संख्या है आ स्मृति में। क्वेश्चन पैंतालीस, स्मृति स्तर का शिक्षण संबंध रखता है? ऑप्शन संख्या है आ स्मरण।
क्वेश्चन छियालीस, चिंतन स्तर के शिक्षण का आधार देता है तो ऑप्शन संख्या है सा, अ और बा दोनों, आ है बोध और बा है स्मृति। क्वेश्चन तैतालीस, बोध स्तर के शिक्षण की आधारशिला है तो ऑप्शन संख्या है ब, स्मृति। क्वेश्चन अड़तालीस, सूझबूझ के युक्त शिक्षण स्तर कहलाता है तो ऑप्शन संख्या है आ, बोध। क्वेश्चन उनचास, शिक्षण स्तर का सर्वोच्च सार है तो ऑप्शन संख्या है सा, चिंतन। क्वेश्चन पचास, श्रृंखला अधिगम का संबंध किस शिक्षण स्तर से है तो ऑप्शन संख्या है बा, स्मृति। क्वेश्चन इक्यावन, स्मृति स्तर के शिक्षण का प्रतिपादन किया था, ऑप्शन संख्या है आ, हर्बर्ट ने। क्वेश्चन बावन, स्मृति स्तर में शिक्षण का उद्देश्य होता है तो ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी, तो सभी में है आ, तथ्यों का ज्ञान प्रदान करना, बा है प्रत्यास्मरण करना और सा है पहचान। क्वेश्चन तिरपन, स्मृति के शिक्षण में किस प्रकार की अनुक्रिया पर ध्यान दिया जाता है तो ऑप्शन संख्या है आ, एस आर अनुक्रिया पर। क्वेश्चन चौवन, मॉरिसन के शिक्षण उपागम किस स्तर से संबंधित है तो ऑप्शन संख्या है बा, बोध। क्वेश्चन पचपन, बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान को कहा जाता है तो ऑप्शन संख्या है द, मॉरिसन का प्रतिमान। क्वेश्चन छप्पन, चिंतन स्तर के शिक्षण हेतु पूर्व आवश्यकता होती है तो ऑप्शन संख्या है स, अ और ब दोनों। क्वेश्चन सत्तावन, स्किनर तथा थॉर्नडाइक ने अधिगम के लिए पुनर्बलन को माना है तो ऑप्शन संख्या है आ, मूल घटक। क्वेश्चन अट्ठावन, शिक्षण के चिंतन स्तर का प्रतिमान किसने दिया है तो ऑप्शन संख्या है द, इनमें से कोई नहीं, किसी ने भी यह नहीं दिया है। क्वेश्चन उनसठ, विचार या तर्क की अभिव्यक्ति किस शिक्षण स्तर से संबंधित है तो ऑप्शन संख्या है सा, चिंतन से। क्वेश्चन साठ, छात्रों में सामान्यीकरण की क्षमता का विकास करने, करना किससे संबंधित है तो ऑप्शन संख्या है आ, बोध से। क्वेश्चन इकसठ, समस्या समाधान की क्षमता का विकास शिक्षण के किस स्तर से संबंधित है तो ऑप्शन संख्या सा, चिंतन से संबंधित है। क्वेश्चन बासठ, विश्लेषण, संश्लेषण तथा मूल्यांकन के उद्देश्य का संबंध किस शिक्षण स्तर से है तो ऑप्शन संख्या है आ, चिंतन से। क्वेश्चन तिरसठ, चिंतन स्तर के प्रतिपादक हंट का पूरा नाम है तो ऑप्शन संख्या है सा, मॉरिस पी हंट। क्वेश्चन चौसठ, शिक्षण को नियंत्रित करते हैं तो ऑप्शन संख्या है सा, आ और बा दोनों से, आ है शिक्षण के सिद्धांत और बा है शिक्षण सूत्र। क्वेश्चन पैंसठ, शिक्षण को प्रभावशाली बनाते हैं तो ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी, सभी में आता है आ शिक्षक का अनुकरण, बा है अभ्यास और सा है नवीन ज्ञान को पूर्व ज्ञान से जोड़ना। क्वेश्चन छाछठ, छात्र सीखते हैं तो ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी, तो इसमें आ जाता है आ दंड की अपेक्षा प्रशंसा से, बाह्य है बाह्य की अपेक्षा आंतरिक अभिप्रेरणा से और सा है श्रव्य की अपेक्षा दृष्टि शिक्षण सामग्री से। क्वेश्चन सड़सठ, छात्र सही अनुक्रिया से प्राप्त करते हैं तो ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, इसमें आता है आ पुनर्बलन, ब प्रतिपुष्टि और सा है अभिप्रेरणा। क्वेश्चन अड़सठ, शिक्षण के सामान्य सिद्धांत हैं, ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आता है आ अनुकूलता का सिद्धांत, बा है सक्रियता का सिद्धांत और सा है निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत। क्वेश्चन उनहत्तर, शिक्षण के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत हैं, ऑप्शन संख्या आ के साथ जाएंगे, अभ्यास का सिद्धांत। क्वेश्चन सत्तर, शिक्षण सूत्र जिसको कि मैक्सिम ऑफ टीचिंग बोलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ऑप्शन संख्या है आ, प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर। क्वेश्चन इकहत्तर, निम्नलिखित में कौन सा शिक्षण सूत्र से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन संख्या है सा, अभिवृत्ति एवं अभ्यास। क्वेश्चन बहत्तर, निम्नलिखित में से सही शिक्षण सूत्र है? तो ऑप्शन संख्या है सा, अमूर्त से मूर्त की ओर। क्वेश्चन तिहत्तर, बाल केंद्रित शिक्षा का प्रचलन देन है? तो ऑप्शन संख्या है आ, मनोविज्ञान की। क्वेश्चन चौहत्तर, तत्परता का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ऑप्शन संख्या है सा, थॉर्नडाइक से। क्वेश्चन पचहत्तर, प्रयोजन परक उद्देश्य शिक्षण आकस्मिक शिक्षण से सर्वदा उत्तम होता है, यह बात किसने बोली? तो ऑप्शन संख्या आ, वुडवर्थ ने। क्वेश्चन छिहत्तर, शिक्षण अधिगम को निम्नलिखित घटक प्रभावित करता है? तो ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आता है आ, शिक्षण के सामान्य सिद्धांत, बा शिक्षण के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत और सहाय शिक्षण सूत्र। क्वेश्चन सतहत्तर, आगमन से निगमन की ओर है, ऑप्शन संख्या आ, शिक्षण सूत्र। क्वेश्चन अठहत्तर, निम्न में से यह किसने कहा है कि कोई भी अधिगम का सिद्धांत अपने में पूर्ण नहीं है? तो ऑप्शन संख्या स, आ और बा दोनों, आ है विलियम एच बर्टन और बा है एन एल गेज। क्वेश्चन उन्यासी, शिक्षण में अधिक सफल हुए, ऑप्शन संख्या आ, अधिगम के सिद्धांत। क्वेश्चन अस्सी, गैने की पुस्तक का नाम क्या है? ऑप्शन संख्या है कंडीशंस ऑफ लर्निंग। क्वेश्चन इक्यासी, गैने ने अपनी पुस्तक अधिगम परिस्थितियां में कितनी अधिगम परिस्थितियों का वर्णन किया है? तो ऑप्शन संख्या है बा आठ। क्वेश्चन बयासी, शिक्षण युक्तियों की दृष्टि से आई के डेविस ने कितनी परिस्थितियों को महत्व दिया है? तो ऑप्शन संख्या है सा पांच। क्वेश्चन तिरासी, शिक्षण क्रियाओं में मुख्य लक्ष्य होता है? तो ऑप्शन संख्या है आ, अधिगम परिस्थितियों को उत्तम करना। क्वेश्चन चौरासी, अधिगम के रूप माने जाते हैं? तो ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी, तो इसमें सभी में आता है आ ज्ञानात्मक, बा भावात्मक और सा है क्रियात्मक। क्वेश्चन पचासी, ज्ञानात्मक क्रियाएं हैं? तो ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी, इसमें है ज्ञान की, बा है करने की और सा है अनुभूति की। अब आ जाता है आपका क्वेश्चन संख्या छियासी, गैने ने अधिगम परिस्थितियां का वर्णन कब किया था? तो ऑप्शन संख्या आ उन्नीस सौ पैंसठ में किया था। क्वेश्चन सत्तासी, गैने ने कहा कि छात्र की अनुक्रियाओं का संबंध ऑप्शन संख्या सा अधिगम उद्देश्य से होना चाहिए।
क्वेश्चन अट्ठासी, गैने की पहली अधिगम परिस्थिति, ऑप्शन संख्या आ, संकेत अधिगम जानी जाती है। पहली परिस्थिति क्या है? संकेत अधिगम। क्वेश्चन नवासी, गैने की संकेत अधिगम परिस्थिति से मेल खाती है तो ऑप्शन संख्या है बा, अनुबंधित अनुक्रिया होती है। क्वेश्चन नब्बे, अधिगम परिस्थिति की अंतिम दशा है तो ऑप्शन संख्या है द, अधिनियम अधिगम। क्वेश्चन इक्यानवे, अधिनियम अधिगम के लिए पूर्व परिस्थिति का ज्ञान आवश्यक है तो ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी सभी में आ जाता है आ, प्रत्यय अधिगम, बा संकेत और सा है अनुक्रिया उद्दीपन। क्वेश्चन बानवे, प्रत्यय अधिगम शिक्षण के किस स्तर से संबंधित है तो ऑप्शन संख्या है बा, चिंतन से। क्वेश्चन तिरानवे, अभिक्रमित अनुदेशन में गैने की कौन सी परिस्थिति जुड़ी हुई है तो ऑप्शन संख्या है आ, अनुक्रिया उद्दीपन से। क्वेश्चन चौरानवे, गैने ने श्रृंखला अधिगम में किस परिस्थिति का उपयोग किया है तो ऑप्शन संख्या है स, आ और बा दोनों, आ है शाब्दिक श्रृंखला और बा है अशाब्दिक श्रृंखला। क्वेश्चन पंचानवे, गैने के अनुसार अधिगम की पांचवी परिस्थिति है तो ऑप्शन संख्या है आ, विभेदीकरण। क्वेश्चन छियानवे, गैने के अनुसार अधिगम ऊंची अवस्था है, ऑप्शन संख्या द, समस्या समाधान की। क्वेश्चन संतानवे, कार्य विश्लेषण कितने शब्दों से मिलकर बना है, ऑप्शन संख्या आ, दो। क्वेश्चन अंठानवे, अधिगम का सूत्र नहीं है तो ऑप्शन संख्या है विशिष्ट से सामान्य की ओर। क्वेश्चन निन्यानवे, कार्य विश्लेषण के अंतर्गत विश्लेषण के साथ क्रिया भी सम्मिलित रहती है तो यहाँ पे ऑप्शन संख्या है बा, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं संश्लेषण। क्वेश्चन संख्या आपका आ जाता है, सॉरी हम लोग किस क्वेश्चन पे थे, एक मिनट प्लीज, हाँ यहीं पे थे। क्वेश्चन संख्या आपका 99 हो गया संश्लेषण। अब 100 पे हम लोग आ गए। आई के डेविस के ने कार्य विश्लेषण की मुख्य विशेषताएं बताई हैं तो ऑप्शन संख्या है सा, चार विशेषताएं। 101 कार्य विश्लेषण के मुख्य तत्व हैं तो ऑप्शन संख्या है आ, दो तत्व हैं मुख्य। क्वेश्चन 102 अधिकतर विद्वानों ने कार्य विश्लेषण के प्रकार बताए हैं तो ऑप्शन संख्या है बा, तीन प्रकार बताए हैं। क्वेश्चन 103 कार्य विश्लेषण के प्रकार कौन कौन से हैं? अब देखिए तीन प्रकार बताएं और तीनों यहाँ पे आ गए। उपर्युक्त सभी तो सभी में एक है, आ पाठ्य वस्तु विश्लेषण, बा है कार्य विश्लेषण और सा है कौशल विश्लेषण। क्वेश्चन 104 कार्य विश्लेषण के स्रोत जिनको कि सोर्स कहते हैं वो हैं ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी सभी में आता है छात्र, शिक्षक और पाठ्य सामग्री। क्वेश्चन 105 कार्य विश्लेषण के तत्व हैं तो ऑप्शन संख्या सा है, आ और बा दोनों, आ है भौतिक और बा है मानसिक। तो इस तरह इकाई एक सॉरी पेपर 103 का आपका पार्ट 4 भी कंप्लीट हो गया। हालांकि इस पार्ट में हम लोग पार्ट फिफ्थ भी कंप्लीट कर लेंगे, जिससे कि आपका ये पेपर ही पूरा कंप्लीट हो जाएगा बीडी 103। उसके बाद आप लोग मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप आगे के वीडियोस किस तरह से रखना चाहते हैं, दो वीडियोस में या तीन वीडियोस में, या इस तरह से जैसे हम लोगों ने छोटे-छोटे पार्ट्स में कंप्लीट किया है, या इस तरह से ही आप रखना चाहते हैं। छोटे-छोटे पार्ट्स में ये रहता है कि आप छोटी वीडियोस होती हैं 20 से 25 मिनट की, आप उसे आसानी से देख लेते हैं। जब आप देखते हैं कि कोई भी वीडियो डेढ़ घंटे की या दो घंटे की, तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है कि इतनी बड़ी वीडियो कैसे देखेंगे। हालांकि अगर देखा जाए टोटल जोड़ के तो दोनों सभी वीडियोस उतनी ही जाके बन जाती हैं। तो अब आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं कि आप आगे के वीडियोस किस तरह से रखना चाहते हैं। प्लीज़ उसके लिए कमेंट ज़रूर करें। और यहाँ तक आप सभी लोग बने हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इसको भी सब्सक्राइब कर लें। अब आ जाते हैं आज की पांचवी इकाई, essential of teaching and learning. एक इसका पहला प्रश्न है आपका, संप्रेषण एक प्रक्रिया है, तो ऑप्शन संख्या है बा द्विध्रुवीय। क्वेश्चन दो, संप्रेषण के कितने प्रकार हैं, तो ऑप्शन संख्या है आ दो। क्वेश्चन तीन, संप्रेषण के प्रकार हैं, तो सा है, देखिए यहाँ पे दोनों पूरा क्लियर भी है कौन कौन से हैं, तो आ है शाब्दिक और बा है अशाब्दिक। क्वेश्चन चार, संप्रेषण संबंध स्थापित करने की प्रक्रिया है, ऑप्शन संख्या आ पारस्परिक। क्वेश्चन पांच, संप्रेषण की विशेषता है, ऑप्शन संख्या द उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है उद्देश्य मुक्त प्रक्रिया, बा है पारस्परिक संबंध और सा है संप्रेषण का वस्तुनिष्ठ होना। क्वेश्चन छह, संप्रेषण प्रक्रिया का प्रथम तत्व है, तो ऑप्शन संख्या है आ स्रोत। क्वेश्चन सात, शिक्षण प्रक्रिया में स्रोत संबंधित है, ऑप्शन संख्या आ शिक्षक से। अब आपका क्वेश्चन संख्या आठ आ जाता है, संप्रेषण अंग्रेजी के शब्द का हिंदी हिंदी रूपांतरण है, तो अंग्रेजी का कौन सा सम, वो शब्द है कम्युनिकेशन। क्या है? कम्युनिकेशन, उसका क्या हो जाता है हिंदी में संप्रेषण। क्वेश्चन नौ, शिक्षण संप्रेषण में एनकोडिंग जिसको कि संकेतन करता है, ऑप्शन संख्या बारह शिक्षक। क्वेश्चन दस, कक्षा शिक्षण में विसंकेतन जिसको कि डिकोडिंग के द्वारा कहा जाता है, ऑप्शन संख्या सा कौन करेगा? छात्र। जब कोडिंग शिक्षक करता है तो डिकोडिंग छात्र करेगा। क्वेश्चन ग्यारह, कक्षा संप्रेषण में स्रोत से डेस्टिनेशन जिसको कि लक्ष्य बोलते हैं तक सुधारात्मक सूचनाएं संबंधित हैं, तो ऑप्शन संख्या है आ पृष्ठ पोषण। क्वेश्चन बारह, संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश का माध्यम होता है, ऑप्शन संख्या सा आ और बा दोनों, आ है भाषा और भा बा है भाव भंगिमा। क्वेश्चन तेरह, कक्षा संप्रेषण में विचार भाव फीलिंग की अभिव्यक्ति होती है, तो ऑप्शन संख्या स आ और बा दोनों, आ है शाब्दिक और बा है मौखिक। क्वेश्चन चौदह, शाब्दिक संप्रेषण है, ऑप्शन संख्या स अ और ब दोनों, आ है मौखिक और बा है लिखित। क्वेश्चन पंद्रह, संप्रेषण विज्ञान के जन्मदाता हैं, तो ऑप्शन संख्या है स स्मिथ एंड स्मिथ। क्वेश्चन सोलह, कक्षा शिक्षण में अशाब्दिक संप्रेषण का रूप है, तो ऑप्शन संख्या है द उपर्युक्त सभी, इसमें आ जाता है वाणी संकेत, बा है मुख मुद्राएं और सा है स्पर्श संपर्क। क्वेश्चन सत्रह, भाषा संप्रेषण की बाधा है, तो ऑप्शन संख्या है द उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ स्पष्ट शब्द, बा है त्रुटिगत उच्चारण और सा है शब्दा शब्दाडंबर। तो यहाँ पे ये सभी है। क्वेश्चन संख्या अठारह, कक्षा शिक्षण में मुद्रित सामग्री है, तो ऑप्शन संख्या है द उपयुक्त सभी सभी में आ जाता है अभिक्रमित सामग्री, बाह्य पुस्तकें और सहायक चित्र। क्वेश्चन उन्नीस, मुद्रित शिक्षण सामग्री में सर्वाधिक प्रतिपुष्टि प्राप्त होती है, ऑप्शन संख्या स, अभिक्रमित अध्ययन। क्वेश्चन बीस, कक्षा संप्रेषण प्रक्रिया में विचार एवं भावों का डिकोडिंग विसंकेतन किया जाता है, ऑप्शन संख्या बा, विद्यार्थी द्वारा। अब आपका आ जाता है क्वेश्चन संख्या इक्कीस, संप्रेषण प्रक्रिया है कैसी है? तो एक उपयुक्त सभी, यस ऑप्शन देखते हैं, आ है एक गत्यात्मक है, बा एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है और द्विध्रुवीय प्रक्रिया भी है। तो यहाँ पे इक्कीस का ऑप्शन संख्या है दा। क्वेश्चन बाईस, शिक्षण कौशल संबंधित होते हैं, तो ऑप्शन संख्या है द, उपयुक्त सभी, सभी में आ जाता है आपका शिक्षण क्रियाओं से, बाह्य शिक्षण व्यवहारों से और सह प्रभावी अधिगम अधिगम से में सहायक है। क्वेश्चन तेईस, भारतीय शिक्षा शास्त्री बी के पासी द्वारा शिक्षण कौशल दिए गए हैं, तो ऑप्शन संख्या है आ तेरह। क्वेश्चन चौबीस, शिक्षण कौशल बनाने में सहायक होते हैं, तो ऑप्शन संख्या है स, आ और बा दोनों, आ है अक्षय शिक्षक और बा है प्रभावी शिक्षक। क्वेश्चन पच्चीस, शिक्षण कौशल है, तो ऑप्शन संख्या है द, उपयुक्त सभी, सभी में आ जाता है पुनर्बलन, बाह्य प्रस्तावना और सहाय प्रश्नावली। क्वेश्चन छब्बीस, पुनर्बलन कौशल के प्रकार हैं, तो ऑप्शन संख्या है स, आ और ब दोनों, आ है सकारात्मक पुनर्बलन और बा है नकारात्मक पुनर्बलन। क्वेश्चन सत्ताईस, चित्रों एवं उदाहरणों का सहारा लिया जाता है, तो ऑप्शन संख्या है बा, दृष्टांत कौशल में। क्वेश्चन अट्ठाईस, कक्षा में छात्रों का ध्यान अध्ययन में लगाने हेतु शिक्षक व्यवहार परिवर्तन कहलाता है, तो ऑप्शन संख्या है आ, उद्दीपन कौशल। क्वेश्चन उनतीस, शिक्षण प्रभावशीलता का मापदंड संबंधित है, ऑप्शन संख्या है द, उपयुक्त सभी, सभी में आ जाता है शिक्षण प्रक्रिया, बाह्य उत्पाद और सहाय पूर्व सूचना। क्वेश्चन तीस, शिक्षक प्रभावशीलता का मनोवैज्ञानिक पक्ष है, तो ऑप्शन संख्या है द, उपयुक्त सभी, सभी में आ जाता है आ, मनोवृत्ति विकास, बाह्य प्रेरणात्मक और सहाय प्रविधि। क्वेश्चन इकतीस, शिक्षण एक प्रक्रिया है, ऑप्शन संख्या है बा, जटिल। क्वेश्चन बत्तीस, शिक्षण प्रत्यय को चार सोपानों में व्यक्त किया गया है, तो ऑप्शन संख्या है आ, आई के डेविस द्वारा। क्वेश्चन तैंतीस, आत्म व्यवहार को परिभाषित करने का सर्वोच्च दायित्व होता है, ऑप्शन संख्या आ, शिक्षक का। क्वेश्चन चौंतीस, शिक्षक की भूमिका है, तो ऑप्शन संख्या है द, उपयुक्त सभी, सभी में आ जाता है अधिगम उद्देश्यों की प्राप्ति में, बाह्य प्रशासनिक कार्य में और सहाय सामाजिक कार्य में। क्वेश्चन पैंतीस, शिक्षक का कार्य है, तो उपयुक्त सभी है, यहाँ पे ऑप्शन द है, तो बाकी ऑप्शन पढ़ते हैं। छात्र सूचनाओं का संप्रेषण, बाह्य विषय संबंधी संप्रेषण और सहाय विशिष्ट पाठ्य वस्तु हेतु अनुदेशन। क्वेश्चन छत्तीस, रेयांस ने शिक्षक व्यवहार हेतु कितने कारकों पर बल दिया है, तो ऑप्शन संख्या है बा तीन। क्वेश्चन सैंतीस, शिक्षक की भूमिका होती है, ऑप्शन संख्या द, उपयुक्त सभी, सभी में आ जाता है आ दार्शनिक की, बा मित्र की और सा निर्देशक की। क्वेश्चन अड़तीस, शिक्षक को जानकारी होनी चाहिए, ऑप्शन संख्या द, उपयुक्त सभी, सभी में आ जाता है छात्र की, बा है पाठ्य वस्तु की और सा है शिक्षण प्रक्रिया की।
क्वेश्चन उनतालीस, एक प्रभावशाली शिक्षक बनने के लिए वे सभी कार्य कीजिए जो एक प्रभावशाली शिक्षक करता है। या किसने बोला है? तो ऑप्शन संख्या आ, पीटरसन ने बोला है और उन्नीस सौ छाछठ। क्वेश्चन चालीस, प्रवीण शिक्षक प्रतिमान दिया गया है ऑप्शन संख्या आ, ई स्टोन द्वारा। क्वेश्चन इकतालीस, शिक्षण प्रतिमान के विकास में सहायक है तो ऑप्शन संख्या है आ, शिक्षण आव्यूह। क्वेश्चन बयालीस, शिक्षण प्रतिमान को हम और क्या कहते हैं? शिक्षण प्रारूप भी कहते हैं, ऑप्शन संख्या आ। क्वेश्चन तैंतालीस, शिक्षण प्रतिमानों को प्रभावित करता है उपरोक्त सभी, ऑप्शन संख्या दा दिया गया तो सभी पढ़ते हैं, सभी कौन कौन से हैं? आ है शासन प्रणाली, बा है शिक्षा दर्शन और सा है शिक्षा मनोविज्ञान शाला। क्वेश्चन चवालीस, साधारणतः शिक्षण प्रतिमान के तत्व होते हैं तो ऑप्शन संख्या है आ, चार होते हैं। क्वेश्चन पैंतालीस, शिक्षण प्रतिमान का पहला आधारभूत तत्व है ऑप्शन संख्या आ, उद्देश्य। क्वेश्चन छियालीस, शिक्षण प्रतिमान का केंद्र बिंदु है तो ऑप्शन संख्या है सा, असमा, सॉरी, सामाजिक, सॉरी, यहाँ पे ऑप्शन संख्या सा, उद्देश्य। क्वेश्चन सैतालीस, शिक्षण प्रतिमान में सहायक प्रणाली का संबंध होता है ऑप्शन संख्या सा, मूल्यांकन से। क्वेश्चन अड़तालीस, शिक्षण प्रतिमान के संरचना जिसको कि सिंटेक्स में होता है ऑप्शन संख्या सा, शिक्षण क्रियाओं तथा युक्तियों का व्यवस्थित क्रम। क्वेश्चन उनचास, बुनियादी शिक्षण प्रतिमान का प्रतिपादन किया गया था ऑप्शन संख्या आ, ग्लेसर द्वारा। क्वेश्चन पचास, ग्लेसर के शिक्षण प्रतिमान को बुनियादी शिक्षण प्रतिमान किसने कहा है? तो ऑप्शन संख्या है बा, जॉन पी डिसिको ने। क्वेश्चन इक्यावन, शिक्षण प्रतिमान की अवधारणा है ऑप्शन संख्या द, उपयुक्त सभी के द्वारा सभी है, शिक्षण एक वातावरण उत्पन्न करने का साधन है। ब, पाठ्यवस्तु तथा कौशल अनुदेशन का कार्य करती है और सा है शिक्षण के तत्वों की व्यवस्था अनेक प्रकार से हो सकती है। क्वेश्चन बावन, शिक्षण के आधुनिक प्रतिमान है तो ऑप्शन संख्या सात दिया गया है, आ और बा दोनों। आ है प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान और बा है अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान। क्वेश्चन तिरपन, प्रक्षा प्रशिक्षण तथा अग्रिम व्यवस्था प्रतिमान आते हैं ऑप्शन संख्या आ, सूचना प्रक्रिया स्रोत में। क्वेश्चन चौवन, प्रत्यय निष्पत्ति प्रतिमान का प्रतिपादन किया गया ऑप्शन संख्या बा, जे ब्रूनर द्वारा। क्वेश्चन पचपन, प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान का प्रतिपादन किया गया ऑप्शन संख्या आ, रिचर्ड सैकमैन। क्वेश्चन छप्पन, प्रक्षा प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान का उद्देश्य फोकस है ऑप्शन संख्या सा, आ और बा दोनों। आ है व्यक्तिगत क्षमता का विकास, बाह्य सिद्धांतों का बोध कराना। क्वेश्चन सत्तावन, पूछताछ या प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान का विकास कब हुआ? ऑप्शन संख्या आ, 1960 में। क्वेश्चन अट्ठावन, प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान से ऑप्शन संख्या आ, प्रश्न कौशल का विकास होता है। किसका विकास होता है? ऑप्शन संख्या आ, प्रश्न कौशल का। क्वेश्चन उनसठ, प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान के संरचना सिंटेक्स तत्व की अवस्था क्या है? ऑप्शन संख्या सा, पाँच। क्वेश्चन साठ, प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान के सामाजिक प्रणाली में वर्ग का नेतृत्व करता है ऑप्शन संख्या आ, शिक्षक।
क्वेश्चन इकसठ, परीक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान में समस्या चयन किसके निर्देशन में किया जाता है? तो ऑप्शन संख्या है द, शिक्षक के निर्देशन में किया जाता है। क्वेश्चन बासठ, परीक्षा प्रतिमान का लक्ष्य है ऑप्शन संख्या आ, खोज की दक्षता। क्वेश्चन तिरसठ, मास्टरी अधिगम प्रतिमान का प्रतिपादन किया ऑप्शन संख्या बा, बी एस ब्लूम ने। क्वेश्चन चौसठ, जॉयस या तथा मोर्शा ने सूचना प्रक्रिया शिक्षण प्रतिमान में रखा है ऑप्शन संख्या द, उपरोक्त सभी सभी में आ जाता है आ, पूछताछ प्रशिक्षण, बाह्य संप्रत्यय उपलब्धि और सहाय अग्रिम संगठन प्रतिमान। क्वेश्चन पैंसठ, एडवांस ऑर्गेनाइजर ऑर्गेनाइजर प्रतिमान का प्रतिपादन किया गया है ऑप्शन संख्या आ, डेविड ऑशुवेल द्वारा। क्वेश्चन छाछठ, एडवांस ऑर्गेनाइजर मॉडल का हिंदी रूपांतर है ऑप्शन संख्या आ, अग्रिम संगठन प्रतिमान। क्वेश्चन सड़सठ, अग्रिम संगठन प्रतिमान वर्ग का प्रतिमान है ऑप्शन संख्या आ, सूचना प्रक्रिया स्रोत। क्वेश्चन अड़सठ, अग्रिम संगठन प्रतिमान का उद्देश्य है ऑप्शन संख्या द, उपरोक्त सभी, तो इसका ऑप्शन है आ, प्रत्यय बोध, बा है तथ्य बोध और सा है पाठ्य पुस्तक बोध। क्वेश्चन आपका उनहत्तर, अग्रिम संगठन शिक्षण प्रतिमान की मुख्य अवस्था है ऑप्शन संख्या द, पाँच। क्वेश्चन सत्तर, अग्रिम संगठन प्रतिमान की अवस्था है ऑप्शन संख्या द, उपरोक्त सभी, तो सभी में कौन कौन सी आ है अग्रिम संगठक का प्रस्तुतिकरण, बा है अग्रिम सामग्री का प्रस्तुतिकरण और सा है ज्ञानात्मक संगठन का सुदृढ़ता। क्वेश्चन इकहत्तर, अग्रिम संगठन के सामाजिक व्यवस्था में अधिक सक्रिय होता है ऑप्शन संख्या आ, शिक्षक। क्वेश्चन बहत्तर, अग्रिम संगठक जो कि व्यवस्थापक का प्रयोग किया जाता है ऑप्शन संख्या सा, व्याख्यात्मक शिक्षण प्रतिमान में। क्वेश्चन तिहत्तर, शिक्षण एवं अधिगम की समस्याओं को हल किया जा सकता है ऑप्शन संख्या बा, प्रभावी अधिगम प्रतिमान द्वारा। क्वेश्चन चौहत्तर, ब्लूम प्रतिमान है ऑप्शन संख्या आ, प्रजातांत्रिक। क्वेश्चन पचहत्तर, शिक्षण प्रतिमानों पर पुस्तक लिखी है ऑप्शन संख्या द, जॉयस एवं बिल ने। क्वेश्चन छिहत्तर, निम्नलिखित में से किस प्रतिमान का वातावरण प्रभुत्ववादी रहता है? तो ऑप्शन संख्या है ब, अग्रिम संगठक प्रतिमान का। क्वेश्चन सतहत्तर, एक शिक्षण प्रतिमान निर्भर करता है ऑप्शन संख्या बा, शिक्षण सिद्धांत पर। क्वेश्चन अठहत्तर, प्रक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान का उद्देश्य है ऑप्शन संख्या आ, वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। क्वेश्चन उन्यासी, अग्रिम संगठक प्रतिमान संज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों की प्राप्ति में अधिक सहायक है ऑप्शन संख्या सा, मूल्यांकन स्तर पर। क्वेश्चन अस्सी, स्वामित्व अधिगम प्रतिमान का उद्देश्य है ऑप्शन संख्या आ, पूर्ण स्वामित्व। क्वेश्चन इक्यासी, पूर्ण स्वामित्व प्रतिमान की प्रथम अवस्था का संबंध है ऑप्शन संख्या आ, आंतरिक शिक्षण सत्र से। क्वेश्चन बयासी, आंतरिक शिक्षण सत्र में होता है ऑप्शन संख्या द, उपरोक्त सभी सभी में आ जाता है आ, अधिगम क्रियाओं का प्रस्तुतिकरण, ब, अनुदेशन उद्देश्यों को बताना और सहाय प्रभावी प्रशिक्षण को लागू करना।
क्वेश्चन तिरासी, प्रभावी, इसको कि मास्टरी या स्वामित्व कहते भी हैं, तो इसका है प्रभावी मास्टरी या स्वामित्व प्रतिमान के संरचनात्मक तत्व के अंतर्गत किया जाता है। ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आता है आ, उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखना, ब विषय वस्तु इकाई में बांटना और सह इकाई को उप इकाई में विभक्त करना। क्वेश्चन चौरासी, ब्लूम का स्वामित्व अधिगम सिद्धांत निम्नलिखित सिद्धांतों पर आधारित है। ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आता है आ, स्वगति का सिद्धांत, ब है सक्रिय तत्परता का सिद्धांत और स है छोटे छोटे पदों का सिद्धांत। क्वेश्चन पचासी, स्वामित्व शिक्षण प्रतिमान में योग्यता के स्थान पर बल दिया जाता है। ऑप्शन संख्या ब, अधिगम उद्देश्य की प्राप्ति पर आपका आ जाता है। क्वेश्चन संख्या छियासी, अर्थपूर्ण मौखिक अधिगम दिया गया है। ऑप्शन संख्या द, डेविड ऑशुवेल के द्वारा, इनका पूरा नाम है डेविड ऑशुवेल, ऑशुवेल के द्वारा। क्वेश्चन सत्तासी, प्रत्ययों के शिक्षण हेतु सर्वाधिक उपयोगी है, तो ऑप्शन संख्या है बा, उन्नत संगठक शिक्षण प्रतिमान। क्वेश्चन अट्ठासी, संप्रेषण विचार विनिमय के मूड में विचारों तथा भावनाओं को परस्पर जानने तथा समझने की प्रक्रिया क्या है और यह कथन दिया किसने है? ऑप्शन संख्या द, एंडरसन द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन नवासी, भाषा विकास की विशेषता नहीं है, तो ऑप्शन संख्या बा, उत्पादकता। क्वेश्चन नब्बे, स्वामित्व अधिगम प्रतिमान का आव्यूह है, तो ऑप्शन संख्या आ है अनुदेशाना, अनुदेशात, सॉरी, अनुदेशात्मक। क्वेश्चन इक्यानवे, ब्लूम ने प्रति, प्रत्येक, प्रत्येक अधिगम इकाई में स्वामित्व स्तर माना है, तो ऑप्शन संख्या है आ, अस्सी से पचासी प्रतिशत। क्वेश्चन बानवे, ब्लूम के मास्टरी अधिगम प्रतिमान में स्वामित्व का क्रम है, तो ऑप्शन संख्या है बा, अनुवर्ग शिक्षण, निदानात्मक परीक्षा और निष्पत्ति परीक्षण। क्वेश्चन संख्या तिरानवे, स्वामित्व अधिगम में अनुवर्ग ट्यूटोरियल शिक्षण का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन संख्या बा, कमजोरी दूर करने हेतु। क्वेश्चन संख्या चौरानवे, स्वामित्व अधिगम हेतु शिक्षण का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन संख्या सा, आ और बा दोनों, तो यहाँ इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन संख्या आ, परंपरागत शिक्षण। क्वेश्चन संख्या पंचानवे, वस्तुओं का वह रूप जो अवास्तविक होता है फिर भी वास्तविक होने का बोध कराता है कहलाते हैं क्या? तो ये क्या कहलाते हैं? प्रतिमान। ऑप्शन संख्या आपका यहाँ पे बा है, ये पूरा आया नहीं है, सॉरी इसके लिए। और आपका ये पूरा पेपर कंप्लीट हो गया आपका बी डी एक सौ तीन। इसके बाद मैं बी डी एक सौ चार लेके आऊँगा। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ क्या मैं इसी तरह से दो दो पार्ट्स या एक एक पार्ट को लेके आता रहूँ, जिससे कि छोटे छोटे वीडियोस बनते रहेंगे। अगर मैं पूरा एक साथ कराऊंगा तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, जो कि आप लोगों के लिए देखने में भी थोड़ी परेशानी आती है, क्योंकि बड़ा वीडियो होता है तो आप साइकोलॉजिकल इफेक्ट करता है माइंड में। तो आप प्लीज़ इसको कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं किस तरह से आप वीडियो रखना चाहते हैं, इस तरह से ही और या बड़े वीडियोस जो कि एक ही वीडियो में या दो वीडियो में सब कुछ कंप्लीट करवा दूँ आपके जो भी MCQs हैं। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है और आप लोगों के ही प्यार से मैं आगे बढ़ूंगा, आप लोगों के लिए ये सारी चीज़ें करता रहूँगा। तो प्लीज़ कमेंट भी करें जो भी सुझाव हो, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहें। Thank you.